Hello everyone, welcome to our channel visual institute. अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो इसको आप सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक और अपने दोस्तों के बीच शेयर करना मत भूलिए। आज है 22 मई 2020 और आज का विजुअल थॉट है we are shaped by your thoughts, we become what we think. यानी कि हम अपने विचारों से घिरे हुए हैं, हम जैसा सोचते हैं वैसा ही बनते हैं। तो शुरू करते हैं मैथ्स का lecture number 16, problem on age part 3। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं हम पिछले क्लास में दिए गए होमवर्क के क्वेश्चन का। तो पिछले क्लास में जो मैंने क्वेश्चन दिया था वो था Sneha is 8 years older than her cousin, यानी कि जो स्नेहा है वो उसकी कज़न से 8 साल बड़ी है। Her cousin is 24 years younger than his mother, और उसके जो कज़न है वो उसकी मदर से 24 साल छोटी है। ओके स्टूडेंट्स, फिर कहा है if the ratio between the ages of Sneha and her cousin's mother is seven ratio eleven, यानी कि स्नेहा और जो कज़न की मदर है, कज़न की मदर के बीच जो रेशियो वो कितना है, सेवन रेशियो इलेवन है। ये चीज़ें तो हमें ये निकालना है कि what will be the age of Sneha's cousin after 3 years, 3 साल के बाद इनकी क्या एज होगी, ये हमें चीज़ बतानी है। तो हम क्या करते हैं कि सेवन रेशियो इलेवन है तो स्नेहा की एज में मान लेता हूँ सेवन एक्स, कितनी मैंने मान ली सेवन एक्स, और मदर की एज अपन मान लेते हैं इलेवन एक्स। ठीक है, तो स्नेहा की एज अगर सेवन एक्स है, मदर की इलेवन एक्स, तो स्नेहा की सेवन एक्स है तो यहाँ से मैं कज़न की एज निकाल सकता हूँ। तो seven x equals to C plus eight, यानी कि कज़न की एज कितनी आ गई सेवन एक्स माइनस एट। अब ये सारी एजेस जो है मैं इस इक्वेशन में रख लेता हूँ। तो कज़न की age I seven x minus eight equals to mother age कितनी मानी अपन ने eleven x minus twenty four. तो ट्रांसफ़र करने पर क्या मिलता है seven x minus eleven x eight minus twenty four, यानी कि minus four x equals to minus sixteen, यानी कि एक्स की वैल्यू हमें मिल गई 4। तो एक्स की वैल्यू 4 मिली है तो कज़न की एज कितनी आ गई seven into four twenty eight minus eight, यानी कि ट्वेंटी ईयर्स। तो ट्वेंटी ईयर्स जो है वो कज़न की एज है। तो हमें पूछा कज़न की एज आफ्टर 3 ईयर्स कितनी होगी, तो 3 साल बाद कितनी हो जाएगी ट्वेंटी प्लस थ्री, यानी कि ट्वेंटी थ्री ईयर्स। ये हमारा यहाँ पे आंसर हो गया। तो आई होप ये क्वेश्चन आपने कर लिया होगा, और नहीं हुआ है तो आपको अब ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। फिर चलते हैं कुछ आज के प्रैक्टिस क्वेश्चंस पे। तो आज का जो पहला प्रैक्टिस क्वेश्चन है वो है in a family there are 2 children Navya and Reet. दो चिल्ड्रन हैं नव्या और Reet. The ratio between the present age of Navya and Reet is five ratio six. तो नव्या और रीत में जो अभी रेशियो कितना है five ratio six. After eight years the ratio of their ages will be seven ratio eight. तो आठ साल बाद देखिए अभी एज कितनी है, फाइव एक्स सिक्स एक्स मान लेते हैं, तो आठ साल बाद एज कितनी हो जाएगी, five x plus eight, six x plus eight. ये जो रेशियो है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, सेवन रेशियो एट में। तो हम कह सकते हैं कि five x plus eight divided by six x plus eight जो कि इक्वल किसके होगा, सेवन रेशियो एट के। तो हमें निकालना है find the total age of Navya and Reet after ten years, दस साल बाद क्या एज होगी। तो हमने इनको क्रॉस मल्टीप्लाई करवाया तो five into eight forty x कितना मिला, forty x plus eight into eight sixty four equals to seven into six forty two x plus eight into seven fifty six. Transfer किया तो मिला forty two x minus forty x sixty four minus fifty six, two x equals to eight, यानी कि एक्स की वैल्यू हमारे पास आ गई फोर, एक्स की वैल्यू फोर आ गई। तो अब हमें ये बताना है कि नव्या और रीत की दस साल बाद एज क्या होगी। तो पहले अभी की एज बात कर देते हैं, फाइव एक्स और सिक्स एक्स यानी कि twenty, five into four twenty और six into four twenty four. तो अभी कितनी है फोर्टी फोर, दोनों की एज का सम कितना है फोर्टी फोर। दस साल बाद बात करते हैं तो दस साल तो एक तो नव्या बड़ी हो जाएगी और एक दस साल रीत बड़ी हो जाएगी, है ना। दस दस साल दोनों की उम्र बढ़ जाएगी, यानी बीस का तीस हो जाएगा और चौबीस का चौंतीस, तो तीस प्लस चौंतीस सिक्सटी फोर हो गया, या फोर्टी फोर में टेन और टेन ऐड कर दो क्या मिल गया सिक्सटी फोर। तो ये हमारा यहाँ पे क्या हो गया answer, sixty four years total sum उनकी हो जाएगी दस साल बाद। फिर बात करते हैं सेकेंड प्रैक्टिस क्वेश्चन की। तो ये है हमारे पास the average age of a group of fifteen employees is twenty four years. If five more employees join the group, the average age increases by two years. Find the average age of the new employees. तो ये क्वेश्चन ब्लड सॉरी ये क्वेश्चन प्रॉब्लम ऑन एज के साथ साथ एवरेज का भी है, एज के साथ एवरेज का भी क्वेश्चन है। तो सबसे पहले बात करते हैं एवरेज का फॉर्मूला क्या होता है। तो एवरेज का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, टोटल सम अपॉन नंबर्स के कितने एम्प्लॉयज़ हैं। तो यहाँ पे हमारे पास एवरेज कितना दे रखा है, हमारे पास एवरेज जो दे रखा है ट्वेंटी फोर, ठीक है। टोटल एज हमें नहीं मालूम और टोटल एम्प्लॉय कितने हैं फिफ्टीन। तो टोटल एज कितनी आ गई, टोटल एज आ गई twenty four into fifteen, multiply कराते हैं तो हमें मिलता है थ्री सिक्सटी, तीन सौ साठ ईयर्स। फिर बात की कि अगर पाँच एम्प्लॉय और जुड़ जाते हैं तो एवरेज एज दो साल बढ़ जाती है, तो पाँच एम्प्लॉय और जुड़ जाते हैं, एवरेज एज चौबीस की जगह क्या हो जाएगी छब्बीस, टोटल एज हमें नहीं मालूम, ठीक है। एम्प्लॉय पाँच और जुड़ गए तो पंद्रह और पाँच कितने हो गए बीस, तो अब टोटल एज कितनी हो जाएगी ट्वेंटी सिक्स इंटू ट्वेंटी यानी कि पाँच सौ बीस। तो पहले तो अब कितनी एज बढ़ चुकी है? पाँच सौ बीस माइनस तीन सौ साठ equals to one sixty years, यानी कि एक सौ साठ ईयर्स एज बढ़ चुकी है कितनी? पाँच एम्प्लॉय की। तो पाँच एम्प्लॉय की एज एक सौ साठ है, तो हमें निकालना है एवरेज। तो एवरेज कितना हो जाएगा? एवरेज हो जाएगा जो टोटल सम है उसके अंदर हम क्या करेंगे, नंबर्स का डिवाइड कर लेंगे। तो 160 अपॉन फाइव हमने कर दिया, 160 अपॉन फाइव हमने किया तो हमें कितना मिल गया, 32 ईयर्स। यानी कि जो नए पाँच एम्प्लॉय जिनको हमने ऐड किया था उनकी एवरेज एज कितनी है, 32 ईयर्स उनकी एवरेज एज है। तो ये एज और एवरेज का एक कंबाइंड क्वेश्चन हमारे पास बन गया। तो I hope आज का आपको लेक्चर समझ में आया होगा। अगर आपको पसंद आया आज का लेक्चर तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर चैनल को अब तक सब्सक्राइब आपने नहीं कर रखा है तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.